कैंसर जैसी भयंकर बीमारियों से ग्रस्त लोग हैं।
पीछे पानी नहीं चल रहा, फैक्ट्री का पानी आ रहा है केवल, उसकी वजह से ये बीमारी हो रही है।
पानी तो बहुत ही बेकार है, समरसेबल का तो पी भी लो और नल का तो रखा भी नहीं जाता बाल्टियों में भी।
बदबू आती है इसमें पानी में। आप पाँच मिनट पानी भर के रख दो तो पीला पड़ जाएगा पानी।
कैंसर क्या इंतकाल हो गया उनका तो।
लीवर कैंसर।
अच्छा, कैंसर से ही चली गई।
जी जी, कैंसर से चली।
नमस्कार, Gaon Junction में आपका स्वागत है। तरह तरह की समस्याएँ आप देख रहे हैं। हम गांवों में जाते हैं जब तो अलग अलग तरह की समस्याएँ हैं। किसान अपनी समस्या बताते हैं, महिलाएँ अपनी समस्या बताती हैं। यहाँ पे एक ऐसी समस्या है कि जो हर किसी के स्वास्थ्य से जुड़ी है।
हर बार चुनाव आता है, इस समस्या को लोग समझाते हैं। समस्या इतनी बड़ी है कि आसपास के गांव जो भी इससे सटे हुए हैं उनमें कैंसर जैसी भयंकर बीमारियों से ग्रस्त लोग हैं। अगर हमारे गांव की बात करें तो यहाँ पे 70 साल से ऊपर बुजुर्ग आदमी कोई नहीं मिलेगा। ये सबसे बड़ी सोचने की बात है कि अगर यहाँ और किसी गांव में देखो, मुजफ्फरनगर साइड में चले जाओ, बहुत बहुत बुजुर्ग आदमी दिख जाएंगे, लेकिन हमारे इस इतने बड़े गांव में 70 साल का कोई एक आधा आदमी मिलेगा। तो कैंसर जैसी बीमारी, सांस की बीमारी, बहुत सारी समस्याएं हैं, एलर्जी है, हेपेटाइटिस है, और यहाँ पे इसकी वजह से ही मच्छरों का प्रकोप है बहुत ज़्यादा।
ये समस्या क्यों नहीं ख़त्म हो रही है? इसकी समस्या का कारण क्या है?
ये दरअसल में फैक्ट्रियाँ हैं, सैनी गांव हैं, वहाँ पे गत्ता मिल फैक्ट्री है, जिनका ये पानी जो भी वेस्टेज होता है वो इसमें लगातार आ रहा है, और जिसकी वजह से यहाँ पर अगर गांव की बात मैं कहूँ, अगर नल से समरसेबल से पानी निकाल के अगर एक एक आधे घंटे के लिए भी रख दिया जाए तो पानी पीला पड़ जाता है, जिसको आप देखकर पी भी नहीं सकते। इस तरीके की स्थिति पानी में हो जाती है।
तो 40 साल पहले इसमें पानी साफ़ सुथरा था, अब पीछे पानी नहीं चल रहा, फैक्ट्री का पानी आ रहा है केवल, उसकी वजह से ये बीमारी हो रही है। पीछे पानी नहीं है इसमें, अगर सैमुआना रोड से पीछे तरफ जाएँ तो पानी नहीं है नदी में।
तो आप लोग कभी यहाँ के लोगों से मिलते हैं? यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं, प्रधान हैं या जो भी नेता वेता आते हैं, उनके सामने बात रखी जाती है, कभी सुनवाई होती है?
अरे प्रधानी यहाँ मंत्री तक में हमें कुछ नहीं होता, बस हमें और अपने सफाई वफाई कर दें, जी पानी छूटेगा और फिर ऐसे चली जा। हमें तो 30 साल तो हम हो गए सुनते सुनते पानी छूटेगा पानी छूटेगा, इसमें कोई पानी
पिछले दस साल से पिछले दस साल से
सही कह रहा है भाई साहब,
नहीं छूटा।
यहाँ पे यहाँ के सांसद जो है राजेंद्र अग्रवाल थे।
सही कह रहा है लौंडे।
राजेंद्र अग्रवाल से मैंने, मैं जिला पंचायत सदस्य का प्रतिनिधि हूँ, राजेंद्र अग्रवाल जी जिला पंचायत ऑफिस में आए थे, मैंने उन उस बात को उठाया इसका नदी के, तो उन्होंने ये कहा हम प्रयास कर रहे हैं, और लगातार दस साल से जो प्रतिनिधि, सांसद जैसा प्रतिनिधि दस साल में अगर इस समस्या का समाधान नहीं करा सकता तो क्या हम डायरेक्ट प्रधानमंत्री से बात रखें अपनी? इससे बड़ा जनप्रतिनिधि तो गांव के लिए नहीं हो सकता ना। सांसद से बड़ा जनप्रतिनिधि जो जल्दी टच में मिल जाए उससे बड़ा जनप्रतिनिधि कोई और हो नहीं सकता।
काली नदी से कितनी दिक्कत हो रही है?
सारी दिक्कत है इससे, बीमारी की दिक्कत है, अस्पताल नहीं है, कुछ नहीं है।
अस्पताल नहीं है।
हैं, इतने बीमार हैं अस्पताल मोहल्ले में तो सब चीज़ की बीमारियाँ सांस की है टीबी की है सब चीज़ की बीमारी है।
बीमारी किस तरीके की होती है यहाँ पे, क्या क्या बीमारी है?
कैंसर तो अधिकतर है ही यहाँ। कैंसर, सांस, हमारी तो खुद सांस इतनी दीपा।
आपका आपका क्या नाम है? जी, आप बताएं, आप तो यहाँ पे जब शादी वादी हो के आई तो जब यहाँ का सब सुना कि अरे ये तो पानी की दिक्कत है, कैसा मतलब थोड़ा सा डर लगा?
हाँ, बहुत गंदगी भी है और डर भी है। पानी तो बहुत ही बेकार है, समरसेबल का तो पी भी लो और नल का तो रखा भी नहीं जाता बाल्टियों में भी। बहुत ज़्यादा गंदगी है, बच्चे बीमार हैं, एलर्जी है, सब चीज़ें यहाँ, मच्छर ज़्यादा है।
लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर टंकी है और गांव का वो तो निचला हिस्सा है और ये ऊंचा हिस्सा है। सबसे बड़ी समस्या ये है कि यहाँ पानी पहुंच ही नहीं पाएगा, प्रेशर आएगा ही नहीं।
तो क्या है, प्रेशर नहीं आ रहा है?
अगर लग भी जाएगी, सारी चीज़ें हो भी जाएंगी तो प्रेशर नहीं आएगा इसका।
जो योजनाएं मिलती हैं ये गैस वैस और ये जो, क्योंकि बीमारी इतनी ज़्यादा है तो आयुष कार्ड वार्ड बना, इलाज के लिए कुछ जुगाड़ हुआ है यहाँ पे? आप बताइए।
कारड तो बने पर इलाज वैसा तो कोई जुगाड़ ना इलाज का।
नहीं, मेरा तो एक लड़का अपाहिज है, कुछ भी सुविधा नहीं है उसके लिए तो।
हाँ,
चारों तरफ जाम है सरकार की तरफ से कुछ मिले ना, कुछ भी ना, कुछ भी ना, कुछ भी ना मिला।
तो उसको वो इस वो पेंशन वेंशन नहीं बनी है उसकी, जो विकलांग की पेंशन वेंशन होती है?
क्या ही जी का चलेगा यहीं पर्चा सा दे देना उनका जबान और जमाना, कुछ भी सुविधा नहीं मिली उसे तो।
कोई आता है नेता वेता आप लोगों की सुनने के लिए?
यहाँ तो कोई भी नहीं आता, गांव में कौन है नेता, कोई भी ना आता।
पर राशन वाशन तो मिल रहा है ना सबको यहाँ पे, बताते हैं कि सबको।
जी, राशन से क्या हो रहा है? राशन पाँच किलो से पेट भर जाएगा क्या?
तो कितने किलो चाहिए?
पाँच सौ रुपये का कम से कम रोजगार होना चाहिए आदमी को, राशन से क्या हो रहा?
अरे राशन मैं बताऊंगा, राशन मत दो एक रुपए का, रोजगार तो दो। युवा सड़कों पे घूम रहा है डिग्रियां करने के बावजूद, जब रोजगार होगा तो वो अपने परिवार को और दस परिवार को चलाने की, की क्षमता रखता है। जब रोजगार ही नहीं दोगे तो किस इस पाँच सौ के राशन से क्या होगा? क्या भला होगा क्या पाँच सौ पाँच सौ रुपये के राशन से? पाँच किलो रा, राशन से?
पर ये बताइए, ये बताइए, रोजगार जैसे बात होती है तो युवा जो है फिर वोट जब आता है, जब नौबत आती है, है ना, जब चुनाव की बात आती है, जब लोग अपनी ताकत का कहते हैं ना एहसास करा सकते हैं, तब तो सब जो है वैसे ही चले जाते हैं।
जी। तब तब जब नेताओं के पास चुटकुले हैं ना, हिंदू मुस्लिम का चुटकुला है, हिंदू मंदिर मस्जिद का है, ऐसे ऐसे मुद्दे लेके आते हैं जिनसे लोगों का माइंड डाइवर्ट किया जाता है। हिंदू मुस्लिम पे बांट देंगे और उसके बावजूद जब हिंदू मुस्लिम पे बांट के वोट ले लेंगे, उसके बाद फिर चाहे कहीं कोई हिंदू कहीं मरो, चाहे मुसलमान कोई कहीं मरो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन नेताओं को।
ऐसे हो।
कैंसर के कितने पीड़ित होंगे इस गांव में, इस एक गांव में
कैंसर के इस इस गांव इन इस गांव में कम से कम बीस से तीस कैंसर के मरीज हैं।
निकाल हुआ अभी।
आप चाहे सर्वे करा लें इस चीज़ के। मैंने सीएमओ साहब को भी लेटर लिखित रूप में लेटर दिया था कि भाई एक बार आप सर्वे कराएं कि, कि क्यों क्या बीमारी और कितनी लेवल पे बढ़ रही है। तो उन्होंने सर्वे के नाम पे कहा कि हाँ सर्वे कराएंगे, लेकिन कोई किसी तरीके का कोई सर्वे हुआ नहीं। और दूसरी बात, यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या, यहाँ पे मेडिकल हॉस्पिटल, एक छोटे हॉस्पिटल के की ज़रूरत है, क्योंकि ये दूसरा ब्लॉक का दूसरा बड़ा गांव है और यहाँ पे सिंगल एक उपकेंद्र है, चिकित्सा उपकेंद्र।
कितनी आबादी होगी इसकी?
इसकी आबादी लगभग पंद्रह हज़ार है। पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में इसकी आबादी है और यहाँ पे दस हज़ार वोट पड़ती हैं।
बदबू आती है इसमें पानी में। आप पाँच मिनट पानी भर के रख दो तो पीला पड़ जाएगा पानी।
आप क्या करते हो?
कुछ नहीं मजदूरी करते हैं जी।
इससे मोहसिन सलमानी।
आपका नाम क्या है? जी सलमानी साहब बताएं।
मेरा मकान अंदर था, अभी पीछे।
हम्म।
जब से मैं यहाँ नदी के पास में मकान बनाया, मेरा सामने ही मकान है और करीबन एक साल हुआ मुझे रहते हुए। मेरी अम्मी बिल्कुल ठीक थी, अभी कैंसर जब से ये नदी का पानी ख़राब हुआ, सारे गांव का और धोरे का सारा हो गया, कुछ परा का बच रहा है बस, अन्य सारे और धोरे का सब पानी ख़राब हो गया। जब से ही कैंसर की बीमारी ज़्यादातर गांव में हमारे पहले इतनी नहीं थी है प्रधान जी, अभी ज़्यादा आई है। जब से ये नदी का बवाल हुआ, नहीं सूखी पड़ी थी जब भी सही था, अब ये ज़्यादा पानी आने लगा गंदा, तो इस वजह से कैंसर की बीमारी नई नई तरीके की, कहीं मलेरिया, पहले मच्छर मच्छर नहीं था इतना गाँव में, हमारे गांव में मच्छर नहीं था, अब तुम शाम को रुक नहीं सकते हैं नदी पे बिल्कुल भी।
अम्मा, अम्मी को कौन सा कैंसर है, किस टाइप का
कैंसर? क्या इंतकाल हो गया उनका तो।
लीवर कैंसर।
अच्छा, कैंसर से ही चली गई।
जी जी, कैंसर से चली गई। सरकार चल रही है यार, सब बढ़िया, नुका ये कर दिया मोदी ने, वो कर दिया, कुछ नहीं हुआ हमारे गांव में तो एक काम नहीं हुआ है।
अच्छा, वोट डालेंगे कि नहीं डालेंगे, कि ऐसी गुस्से में रहेंगे? वोट डालेंगे ना?
वोट डालने जाएंगे, वोट क्यों ना डालेंगे?
क्या समझ के वोट डालेंगे, क्या चीज़, क्या चीज़, क्या बदलाव देखना चाहते हैं?
हैं? विकास चाहिए हमें, विकास चाहिए, हमारी सड़कें चाहिए। ये देखो रोड, ये रोड बना रहे, रोड का हमें दो महीने का टाइम दिया था, हमारा रोड नहीं बना, ये सारे तोड़ के चले गए।
तो ये भी अखिलेश की सरकार बने थे, जब से इस सरकार।
या मतलब इसमें भोड़पुर में चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, तुम्हें रोड एकदम ओके मिलेगी, पर हमारे गांव का कोई विकास नहीं है। इनका चले जाओ सैनी की तरफ, नंगले की तरफ चले जाओ, पर हमारा हम वोट नहीं देते क्या? सबसे ज़्यादा हमारे गांव से वोट निकलती हैं।
तो जैसा कि आप हमारे पीछे देख रहे हैं, ये काली नदी है और इसकी जो गंदगी है आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका पानी कितना दूषित है और ये जब यहाँ के नीचे वाटर लेवल पे जाता है तो कितना दूषित कर देता है। और जैसा कि हमें अभी गांव के लोगों ने बताया, उनके लिए ये एक बड़ा चुनावी मुद्दा है। बाकी सारी चीज़ों से अगर एक तरफ रख दिया जाए तो सिर्फ काली नदी को वो बड़ा मुद्दा मानते हैं, इसलिए ताकि उनको रोज़ का जो पानी है, जो दिनचर्या है, उनकी प्रभावित हो रही है। सैकड़ों लोग बीमारी से ग्रसित हैं और कैंसर जैसी बीमारियां यहाँ पे कितना जाने कितनों को, अ, जो है लील चुकी हैं। यहाँ की जो ये पानी है यहाँ का इतना दूषित हो चुका है कि फसलों तक को जहरीला बना रहा है। मनीष मिश्रा, Gaon Junction.